Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
बेघरों ने हंगामी फंड्स का एक पैसा नहीं देखा है। शेल्टर डायरेक्टर कहते हैं, सूरत हाल को बेहतर ना किया गया तो मजीद सैकड़ों अफराद सड़क पर ही जिंदगी गुजारेंगे। कोरोना वायरस के नतीजे में लॉकडाउन के बायस बंद होने वाले खुर्दा स्टोर्स दोबारा खुल गए। लोगों ने लंबी लंबी कतारें बनाकर खरीदारी की। क्यूबेक के प्रीमियर ने पनाह गुजीनों को तारकीन वतन की हैसियत से दरख्वास्त देकर सूबे में रहने का मौका फराहम करने के हवाले से गौर का कह दिया। इन्वायरमेंट कनाडा ने मॉन्ट्रियल के लिए मौसम का खुसूसी बयान जारी कर दिया। आइंदा जुमेरात तक मौसम गर्म रहेगा। खातून के साबका बॉयफ्रेंड के हाथों कत्ल पर पुलिस को घरेलू तशद्दुद के मामला से निपटने के लिए मजीद तरबियत की तजवीज़। कोरोना से दुनिया में तीन लाख अड़तालीस हजार हलाकतें, मुतासरीन की तादाद पचपन लाख नब्बे हजार तक पहुंच गई। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन का ट्रायल रोक दिया गया। अमरीका दो तरफा ताल्लुकात को नई सर्द जंग की जानिब धकेलना चाहता है। चीनी वजीर खारजा कहते हैं, अमरीका और चीन को कोरोना वायरस वबा के मुकाबले के लिए एक दूसरे के तजुर्बात से सीखना चाहिए। अफगान सदर का 2000 तालिबान की रिहाई का ऐलान। अशरफ गनी कहते हैं, तालिबान के साथ मजीद मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने 10 मिलियन फेस मास्क तैयार करने के लिए जनरल मोटर से मुआहिदा करने का ऐलान करते हुए कहा है कि पिछले तीन हफ्तों से मर्द औरत यकसा काबिल कदर कैनेडियंस की मदद के लिए काम कर रहे हैं। कनाडा की आर्म्ड फोर्सेस के मेंबरान नाकाबिल फरामोश काम अंजाम दे रहे हैं।
I can announce that we've signed a contract with General Motors to produce 10 million face masks. As we speak, GM employees are already making these masks. They will keep people safe and help slow the spread of COVID 19.
Justin Trudeau ने मजीद कहा कि हुकूमत ऑन्टेरियंस की हिमायत जारी रखेगी और ओटावा काश्तकारी की सनत में 700 नौजवानों की मुलाजमतों के लिए फंड्स फराहम करेगा। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत हिफाजती साजो सामान के हुसूल का मंसूबा बना रही है।
Our government will continue to support Ontarians. Today, I can announce that our government is funding up to 700 youth jobs in that industry. This will support the people who put food on our plates while creating new opportunities for young people.
मॉन्ट्रियल के बेघर अफराद ने इमरजेंसी फंड्स का एक पैसा अभी तक नहीं देखा। ये दावा शेल्टर डायरेक्टर की जानिब से सामने आया है, जिनका कहना है कि ये जानकर मैं दंग रह गया। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
वेलकम हॉल मिशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने दावा किया है कि मॉन्ट्रियल के बेघरों के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से सात मिलियन डॉलर इमरजेंसी फंड रखा गया था, ताहम उसमें से एक पैसा भी बेघरों ने अभी तक नहीं देखा। उनका कहना था कि दो माह कबल वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया था कि क्यूबिक को इक्कीस मिलियन डॉलर की माली अनात मिल जाएगी, जिससे बेघर अफराद को वबाई अमराज में सोने और दीगर ज़रूरी खदमात की जगह को यकीनी बनाया जा सकेगा। चूँकि इस सूबे की सत्तर फ़ीसद बेघर आबादी जजीरे पर रहती है। सेम वॉर्ड्स ने कहा कि अगर सूरत हाल पर फ़ौरन काबू ना पाया गया तो मजीद सैकड़ों अफराद सड़क पर ही ज़िंदगी गुजारेंगे।
मॉन्ट्रियल में मोहलिक वबा कोरोना वायरस के नतीजे में आयद किए जाने वाले लॉकडाउन के बाइस बंद होने वाले खुर्दा स्टोर्स दोबारा खोल दिए गए, जिसके बाद लोगों की बड़ी तादाद ने लंबी लंबी कतारें बनाकर खरीदारी की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल में दो माह कबल कोरोना वायरस की वजह से बंद होने वाले खुर्दा स्टोर्स दोबारा खुलने से लोग पुरमुसर्रत दिखाई दे रहे हैं। एक खरीदार एक स्टोर से मौसम गर्मा के नए कपड़े खरीद कर खुश हुए। उनका कहना था कि मैं ऑनलाइन खरीदारी पर यकीन नहीं रखता, ताहम मेरी अहलिया ने कई मरतबा ऑनलाइन खरीदारी करने की कोशिश की है। ग्रेटर मॉन्ट्रियल इलाका क्यूबिक का आखिरी खित्ता है जो सेहत के बहरान से सबसे ज़्यादा मुतासर सूबा है।
क्यूबिक के प्रीमियर का कहना है कि वो तवील मियाद निगहदाश्त के घरों में काम करने वाले पनाह गुज़ीनों को तारकीन वतन की हैसियत से दरख्वास्त देकर सूबे में रहने का मौका फराहम करने पर गौर कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
क्यूबेक के प्रीमियर का कहना है कि वो तवील मियाद निगहदाश्त के घरों में काम करने वाले पनाह गुज़ीनों को तारकीन वतन की हैसियत से दरख्वास्त देकर सूबे में रहने का मौका फराहम करने पर गौर करेंगे। उन्होंने ये बात एक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कही। क्यूबेक के प्रीमियर ने इमिग्रेशन के वजीर साइमन जॉलिन से भी कहा है कि वो इस सूरत हाल को एक केस की बुनियाद पर देखें। क्यूबेक के प्रीमियर ने मजीद कहा कि वो इस ज़मन में वफाकी हुकूमत से भी बातचीत करेंगे। ख्याल रहे कि फ्रांस वाले गॉड के इत्तेहादी पहले ही वबा के दौरान ज़रूरी मुलाजमतों में काम करने की हैसियत के बगैर पनाह के मुतलाशी अफराद और दूसरों को किसी भी तरह की तरजीह देने के ख्याल को मुस्तरद कर चुके हैं।
इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से मॉन्ट्रियल के लिए मौसम का खसूसी बयान जारी किया गया है। इन्वायरमेंट कनाडा के मुताबिक शहर का दर्जा हरारत 35 से 38 सेंटीग्रेड तक जा सकता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से मॉन्ट्रियल के इलाके के लिए मौसम का खुसूसी बयान जारी किया गया है। इन्वायरमेंट कनाडा के मुताबिक शहर का दर्जा हरारत पैंतीस से अड़तीस सेंटीग्रेड तक जा सकता है। गैर मुतवक्के तौर पर गर्म मौसम की पेशगोई सीनियर अफराद के लिए खदशात का बायस बनी है।
कोरोना वायरस की वजह से मॉल्स, लाइब्रेरियां और तालाब बंद पड़े हैं। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक मौसम में गर्मी जुमेरात तक महसूस की जा सकेगी।
क्यूबिक में एक खातून ने अपने साबका बॉयफ्रेंड के हाथों कत्ल पर घरेलू तशद्दुद के मामलात से निपटने वाली पुलिस को मजीद तरबियत की तजवीज़ दे दी। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
22 मार्च 2017 में 18 साल डैफनी हार्ड बोल्ट रियाल्ट का कत्ल उस वक्त हुआ जब वो अपने साबका बॉयफ्रेंड के घर सामान लेने गईं। 22 साल एंथोनी प्रीटी लुपस ने मई 2019 में दूसरे दर्जे के कत्ल के जुर्म में एतराफ़ किया था, जिस पर उसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी। कत्ल के कुछ दिन पहले ही हार्ड बोल्ट रियाल्ट ने प्रीटी लुपस के साथ रिश्ता ख़त्म कर दिया था। हार्ड बोल्ट रियाल्ट के रिश्तेदार के मुताबिक प्रीटी लुपस एक तंग नज़र और हासिद इंसान था। कत्ल वाले दिन उसने उसका फ़ोन चोरी किया और बगैर इजाज़त के उसके Facebook पेज पर पोस्ट कर रहा था। क्रोनर स्टिफनी गामचे की रिपोर्ट के मुताबिक हार्डबोल्ट रियाल्ट पुलिस स्टेशन गई और ये जानने के बावजूद कि उनके इकदाम मुजरमाना हिरासा किए जाने के मुतरादिफ है, लेकिन उसने प्रीटी लुपस के खिलाफ शिकायत दर्ज करने का इंतखाब नहीं किया। उसने ये भी कहा कि वो अपना सामान वापस लेने के लिए पुलिस के साथ नहीं जाना चाहती, क्योंकि उसके अंदाजे के मुताबिक प्रीटी लुपस घर पर मौजूद नहीं था।
आलमी इदारे सेहत ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन का क्लिनिकल ट्रायल रोक दिया। मोहलिक वायरस से मरने वालों की तादाद तीन लाख अड़तालीस हज़ार तक पहुँच गई। मुतासरा अफराद की तादाद पचपन लाख नब्बे हज़ार तक जा पहुँची, जबकि साढ़े तेईस लाख से ज़ायद अफराद अब तक सेहतयाब हो चुके हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुमकिन हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन क्लिनिकल ट्रायल आर्जी तौर पर रोकने की हिदायत कर दी है। माहिरीन के मुताबिक ये दवा कोरोना के मरीजों में मौत के इम्कानात बढ़ा सकती है। मोहलिक वायरस से मरने वालों की तादाद तीन लाख अड़तालीस हज़ार तक पहुँच गई। मुतासरा अफराद की तादाद पचपन लाख नब्बे हज़ार तक पहुँच गई, जबकि तेईस लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ इक्यावन अफराद अब तक सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका में मजीद पाँच सौ पाँच अफराद हलाक हुए, तादाद निन्यानवे हज़ार आठ सौ पाँच हो गई। ब्राज़ील में मजीद आठ सौ छः, मैक्सिको में दो सौ पंद्रह, पीरू में एक सौ तिहत्तर, भारत में एक सौ अड़तालीस, बरतानिया में एक सौ इक्कीस अफराद लुकमा अजल बने।
चीनी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अमेरिका में बाज़ अनासर चीन के साथ ताल्लुकात को नई सर्द जंग की जानिब धकेलना चाहते हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि कोरोना वायरस के साथ साथ अमरीका में एक सियासी वायरस भी फैल रहा है। ये सियासी वायरस चीन पर हमले और तनकीद के मौके की तलाश में रहता है। उनका कहना था कि इस कीमती वक्त को ज़ाया करके कीमती ज़िंदगियों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। चीन और अमरीका दोनों को वबा से मुकाबले के लिए एक दूसरे के तजुर्बात से सीखना और एक दूसरे की मदद करना चाहिए। अमरीका को चीन को तब्दील करने या उसके सवा अरब लोगों के जिद्दत की जानिब बढ़ते सफ़र को रोकने का ख्याल दिल से निकाल देना चाहिए।
अफगानिस्तान ने ईद उल फितर के मौके पर होने वाली जंग बंदी के दौरान 2000 तालिबान जंगजुओं की रिहाई का ऐलान कर दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने जज्बा खैर सगाली के तहत तालिबान कैदियों की रिहाई का ऐलान करते हुए कहा है, काबुल हुकूमत तालिबान के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार है। अफगान सदर के तर्जुमान ने ट्वीट करते हुए कहा कि तालिबान की जंग बंदी के रद्द अमल में उनके दो हज़ार कैदियों की रिहाई का अमल शुरू कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ तालिबान ने ईद उल फितर पर अफगान हुकूमत से तीन रोज़ा जंग बंदी का ऐलान किया था। सदर अशरफ गनी ने इस जंग बंदी का खैर मकदम करते हुए कहा था कि अफगान फोर्सेस जंग बंदी की शराइत का एहतराम करेगी।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।